हाय फ्रेंड्स, आज हम natural tonic- Jamun के बारे में जान लेते हैं। जामुन के फल पकने के लिए ग्रीष्म की धूप और वर्षा की अमृत छींटे ज़रूरी है। जामुन वर्षा ऋतु का अमृत फल है। जामुन का मौसम अल्पकालीन होता है। जामुन के पेड़ बहुत ही ऊंचाई तक बढ़ते हैं, कभी-कभी 80 फीट से भी ऊंचे। यह छायादार रहते हैं। जामुन फल तो उपयुक्त है ही, साथ में जामुन के पेड़ की छाल, पत्ते और बीज भी वैद्यकीय दृष्टि से बहुत उपयुक्त है। जामुन दो किस्म के होते हैं, छोटे और बड़े। बड़े जामुन गुण की दृष्टि से श्रेष्ठ माने जाते हैं। जब आप जामुन का स्वाद मज़े से लेते हैं तब बहुत सारे टॉनिक अपने आप ही आपके शरीर में पहुँचते हैं, जो शरीर के लिए बहुत ही उपयुक्त होते हैं। पहले हम जामुन में पाए जाने वाले पोषक तत्व और बाद में उसका हमारे शरीर पर होने वाले असर के बारे में जानते हैं। इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट तो रहते ही है, साथ में iron, calcium, potassium, carotene, folic acid, phosphorus, sodium, magnesium, vitamin A, vitamin B, vitamin C भी पाए जाते हैं और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट और पॉलीफिनोलिक कंपाउंड्स भी पाए जाते हैं। इतने सारे पोषक तत्वों के कारण यह बहुत बीमारियों पर या उनके प्रतिबंध के लिए उपयोगी है। यह diabetes के उपचार के लिए भी बहुत उपयोगी है। एक अध्ययन में पाया गया है कि जामुन से ब्लड शुगर का स्तर 30% तक कम हो सकता है। शरीर में मौजूद स्टार्च को जामुन ऊर्जा में बदल देता है और ब्लड शुगर का स्तर नियंत्रण में रखता है। इससे फ्रीक्वेंट यूरिनेशन में भी कमी आती है। अच्छे पके जामुन सुखाकर बारीक कूटकर चूर्ण बनाएं। प्रतिदिन दो चम्मच पंद्रह दिनों तक इस चूर्ण का सेवन करने से मधुमेह में लाभ होता है। इसमें कैल्शियम, आयरन, विटामिन सी होने के कारण यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है और खून बढ़ाने में भी सहायक है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट बैड कोलेस्ट्रॉल बनने नहीं देते और रक्त पेशियों में रुकावट पैदा नहीं होने देते। इसमें पोटेशियम की मात्रा भी अधिक रहती है, जो हाइपरटेंशन को कम करता है और हृदय रोग को दूर रखता है। जामुन के पेड़ के पत्ते, छाल, बीज बैक्टीरियल इन्फेक्शन के उपचार में उपयोगी है और इनसे विविध औषधियाँ बनती है। जामुन digestion में भी मदद करता है। इससे डायरिया की रोकथाम होती है और अल्सर के उपचार में भी उपयुक्त है। यह लीवर की वृद्धि, सूजन रोकने में भी कारगर है। अगर मुंह से दुर्गंध आती है तो जामुन का रस माउथवॉश जैसा काम करता है। एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण दांत और मसूड़ों के लिए भी फायदेमंद है। जामुन के पत्ते जलाकर उसका चूर्ण बनाकर दांत और मसूड़ों पर मसलने से मसूड़ों की समस्या जैसे मसूड़े फूलना या खून आना बंद हो जाता है।
चेहरे की सुंदरता निखारने में भी जामुन बहुत ही सहायक है। यह एस्ट्रिजेंट गुणों के कारण चेहरे के दाग धब्बे, झुर्रियाँ और मुहासों पर कारगर असर करता है। जामुन के बीज का पाउडर, नींबू का रस और शहद मिक्स करके चेहरे पर लेप करने से चेहरा साफ और खूबसूरत हो जाता है। जामुन खाने से खून भी बढ़ता है क्योंकि इसमें आयरन की मात्रा बहुत रहती है, जो हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है, इसलिए एनीमिया और कमज़ोरी में इसके सेवन से फ़ायदा होता है। इसके सेवन से कैंसर की रोकथाम भी होती है। इसमें पाए जाने वाले पॉलीफिनॉल्स कैंसर से मुकाबला करते हैं। लगातार खाने से कैंसर ठीक भी हो सकता है। जानते हैं जामुन कब और कैसे खाएं। जामुन हमेशा धोकर खाना चाहिए। जामुन खाली पेट नहीं खाना चाहिए। हरदम जामुन खाना खाने के बाद खाते हैं। इस पर नमक या सेंधा नमक डालकर खाना चाहिए, जो पचने में सहायक होता है। यह सीमित मात्रा में खाना चाहिए। जामुन दूध के साथ भी नहीं खाना चाहिए। जामुन में बहुत ही पोषक तत्व रहते हैं, जो शरीर के लिए बहुत ही उपयुक्त है। इसलिए जामुन के मौसम में हर रोज़ जामुन खाना चाहिए। धन्यवाद।